Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं Special Education Teacher की रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि कुछ रेप्यूटेड प्राइवेट स्कूल्स में निकली हुई है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बहुत सारे स्कूल ऐसे हैं जो प्राइवेट स्कूल्स हैं, जो कि गवर्नमेंट स्कूल्स की तरह ही गवर्नमेंट जो जॉब में आपको सैलरी मिलती है, अलाउंसेज मिलते हैं, तो उन्हीं की तरह आपको प्राइवेट स्कूल्स में भी वही फैसिलिटी मिलती है। तो इसलिए जो ये रेप्यूटेड प्राइवेट स्कूल थे, तो इसकी वजह से ही हमने ये वीडियो बनाया है, क्योंकि इनमें अगर आपकी जॉब लगती है तो आपको वो सारे बेनिफिट मिलेंगे जो आपको एक गवर्नमेंट जॉब में मिलते हैं। तो सैलरी इनकी भी इन्होंने बताया कि salary as per seventh pay commission होगी आपकी, और इंटरव्यू बेस्ड सिलेक्शन है आपका। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं कि जो किसी कारणवश गवर्नमेंट जॉब नहीं लग पाते, तो ऐसे कोई बात नहीं है कि अगर वो इन स्कूल्स में जॉब करेंगे तो उनको वो सभी फैसिलिटी मिलेगी जो उनको एक गवर्नमेंट जॉब में मिलनी चाहिए थी। और जब तक कोई गवर्नमेंट जॉब के फॉर्म नहीं निकल रहे हैं और कहीं पे आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तो तब तक आप अच्छे से इन स्कूल्स में जॉब कर सकते हैं और सभी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नोटिफिकेशन कहाँ कहाँ से आए हैं और आप कैसे फिल कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो सबसे पहले ये दिल्ली पब्लिक स्कूल गुड़गांव से आया है। तो इसमें बताया गया है कि स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट है। जैसा कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये बताया गया कि स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट है और आपको कोई फ़ीस पे नहीं करनी है। अगर आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो किसी भी स्कूल ने कोई भी फ़ीस नहीं रखी है। इन्होंने बताया है कि जो भी क्वालिफिकेशन आपकी वो सीबीएसई और गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। तो आप देख सकते हो जब ये क्वालिफिकेशन गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ले रहे हैं तो बेनिफिट भी गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही आपको मिलते हैं। शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही ये इंटरव्यू पे बुलाएंगे। और अब जो एप्लीकेशन फॉर्म है, इन्होंने ये वेबसाइट मेंशन की है, तो इस वेबसाइट पे जाके आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद उसको फिल कर सकते हैं। तो आप एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करने के बाद इन्होंने बताया कि इनके रिसेप्शन पे या तो आप नौ बजे से तीन बजे के बीच में, या फिर इन्होंने ये ईमेल दी है यहाँ पे, तो ईमेल कर सकते हैं आप घर बैठे ही फॉर्म फिल करके और आप इनको ईमेल कर सकते हैं। कोई चार्जेस नहीं है, कुछ नहीं है। और इन्होंने डेट बताई है दो फरवरी तक आप इनको ईमेल कर सकते हैं। आपको पोस्ट जो भी अप्लाई कर रहे हो आप वो सब्जेक्ट में मेंशन करना। जैसे ही हम मेल करेंगे तो मेल का जो सब्जेक्ट होता है उसमें आप पोस्ट का नाम मेंशन करोगे। तो देख सकते हो आप सभी को पता है कि जो दिल्ली पब्लिक स्कूल हैं वो कितने अच्छे स्कूल्स हैं, उनमें सभी फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई जाती है, जैसे आप एक गवर्नमेंट जॉब में मिलते ही हैं आपको जॉब। और भी बहुत सारी पोस्ट हैं, आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं और फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बट हम मेनली यहाँ पे बात कर रहे हैं स्पेशल एजुकेटर्स की। तो इसके अलावा आप दूसरा देख सकते हैं यहाँ पे V S P K international school, ये भी सेक्टर तेरह रोहिणी न्यू दिल्ली में ही है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी इन्होंने स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट मेंशन की हुई है, ये आप देख सकते हो। तो ये स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट है। इन्होंने भी बताया कि क्वालिफिकेशन एज पर रूल के है और जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है तो वो डिटेल रिज्यूम के साथ जो भी उनका लेटेस्ट फोटोग्राफ है और उसके साथ अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उसके जितने भी क्वालिफिकेशन है उन सभी की कॉपी सेल्फ अटेस्ट करके और सेवन डेज़ के अंदर इन्होंने ये ईमेल मेंशन की है यहाँ पे इन्होंने भी, तो वो ईमेल भेज सकते हैं। तो देख सकते हो आप, ये भी आपको ईमेल के थ्रू भेजना। यहाँ पे बहुत अच्छी बात यह है कि किसी भी स्कूल की आपको फ़ीस पे नहीं करनी है। अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल कर रहे हैं तो सभी स्कूल्स में आप ईमेल कर सकते हैं, ना आपको कहीं जाने की ज़रूरत है, ना आपको कोई पोस्ट करना है, सिर्फ ईमेल के थ्रू ही आपको वहाँ पे अप्लाई करना है। तो आप घर बैठे ही सभी स्कूल्स में अप्लाई कर सकते हैं बिना किसी खर्चे के। तो किसी भी स्कूल में आपका सिलेक्शन हो सकता है। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट देखें S R century public school, तो ये बहादुरगढ़ में है। यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ पे भी स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट निकली हुई है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो Special Education Teacher ये लिखा हुआ है। तो यहाँ पे भी स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट निकली हुई है। इन्होंने बोला कि फ्लुएंट इन इंग्लिश, आपको इंग्लिश अच्छे से आनी चाहिए। अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो पहले इस पे ध्यान दें कि आपको इंग्लिश अच्छे से आती हो और मिनिमम इन्होंने फाइव ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है। सैलरी के लिए इन्होंने बोला कि डिजर्विंग कैंडिडेट को ये अच्छी सैलरी देंगे और सीवी आप सभी डॉक्यूमेंट के साथ और साथ में फ़ोटोग्राफ अपना लगा के और आप इनको इस मेल पे सेंड कर सकते हैं विद इन टेन डेज। तो इसके बाद अगर हम देखें नेक्स्ट मानव रचना इंटरनेशनल स्कूल, तो यहाँ पे भी इन्होंने ये आप देख सकते हो स्पेशल एजुकेटर्स एंड काउंसलर ये लिखा हुआ है। तो यहाँ पे भी इन्होंने पोस्ट निकाली है और इनको भी जैसा कि ये देख सकते हो आप, इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ ये मेल दी हुई है इन्होंने भी कि आप अपना रिज्यूम और सभी डॉक्यूमेंट लगा के इनको मेल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम आगे देखें तो ये राम रामागया ग्रुप ऑफ स्कूल्स, तो ये दो स्कूल हैं, आप देख सकते हो, जो नोएडा एक्सटेंशन में है और नोएडा सेक्टर 50 में है। तो दोनों ही स्कूल्स में इन्होंने स्पेशल एजुकेटर की रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन निकाला है। जैसे कि आप यहाँ पे सेकंड नंबर पे देख सकते हो और नीचे आप यहाँ पे देख सकते हो, दोनों ही स्कूल्स में तो स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट का नोटिफिकेशन निकाला है। इसमें इन्होंने बोला है कि अगर आपको अप्लाई करना है तो ये बार कोड दिया हुआ है, तो इसको स्कैन करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और तो बहुत सारी और भी पोस्ट हैं, अगर आप किसी और भी सब्जेक्ट के लिए अगर जो रिक्रूटमेंट की कंडीशन है वो फुलफ़िल करते हैं तो आप किसी भी सब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं है अप्लाई करने की और आपको स्कैन करके ही अप्लाई करना है। इसके अलावा आप देख सकते हो द त्रिभुवन स्कूल है ये, तो ये भी गुड़गांव में है और यहाँ पे भी इन्होंने स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट, ये सेवन नंबर पे आप देख सकते हो स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट निकाली है। तो सैलरी आपको बहुत अच्छी देंगे ये, अगर डिजर्विंग कैंडिडेट हैं जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे। आपको रिज्यूम फॉर्मेट मस्ट भी डाउनलोड, आपको स्कूल की वेबसाइट से डाउनलोड करना है जो स्कूल का रिज्यूम, जो रिज्यूम का फॉर्मेट है, और इनको मेल करना है 30/1/2024 तक, जो कि मेल इन्होंने यहाँ पे दी हुई है। तो देख सकते हो आप बहुत अच्छे अच्छे स्कूल से रिक्रूटमेंट के नोटिफिकेशन आए हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हमें गवर्नमेंट स्कूल्स में ही जॉब करनी है, प्राइवेट स्कूल भी बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छी अच्छी सैलरियां देते हैं और सभी वो बेनिफिट देते हैं जो एक गवर्नमेंट स्कूल्स को मिलते हैं। तो आप में से जो भी साथी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफ़िल करता है और अच्छे स्कूल्स में जॉब करना चाहता है तो वो फॉर्म फिल कर सकता है बिना किसी फ़ीस के, और आपको कोई पोस्ट नहीं करना, सिर्फ मेल करना है। और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.